बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, जय श्री राधे। मैं हूं करिश्मा कौशिक और आप सभी दर्शकों का astro tak चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। astro tak को आप सब देख सकते हैं फेसबुक और यूट्यूब से, तो फेसबुक पे लाइक कमेंट शेयर फॉलो जरूर करें। यूट्यूब पे बेल आइकन प्रेस करके सब्सक्राइब करना ना भूलें। वहीं पे आपके मन में किसी भी प्रकार का प्रश्न है तो आप हमसे जुड़ सकते हैं W W W dot astro tak dot com पे लॉग ऑन करके। यहाँ पर जुड़ करके पूछ सकते हैं प्रश्न कॉल के द्वारा भी, और साथ ही साथ अपना प्रश्न आप हमें लिख कर भी भेज सकते हैं। तो आज है 9 जनवरी 2022, दिन है रविवार का। वहीं पे अगर बात कर ली जाए तिथि की तो पौष मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि है। ये तिथि रहेगी सुबह के ग्यारह बज के नौ मिनट तक और इसके बाद जो है अष्टमी तिथि आरंभ हो जाएगी। वहीं पे नक्षत्र की बात कर ली जाए तो रेवती नक्षत्र रहेगा सुबह सात बज के दस मिनट से लेकर के और अगले दिन यानी 10 जनवरी तक रहेगा सुबह आठ बज के उनचास मिनट तक। इसके बाद अश्विन नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। राहु काल की अगर बात कर ली जाए तो राहु काल का समय रहेगा शाम के चार बज के चौंतीस मिनट से लेकर के पांच बज के चौवन मिनट शाम तक के राहु काल रहेगा। इस, इस दौरान जो है आपको किसी भी तरह का शुभ मांगलिक कार्य नहीं करना है। वहीं पे चंद्रमा सारा दिन मीन राशि में गोचर करेंगे। तो रविवार का दिन है, भगवान सूर्य नारायण की इस दिन पूजा आराधना की जाती है और इसके साथ ही साथ इस दिन अगर आदित्य हृदय स्रोत का पाठ कर लिया जाए तो बहुत ही खास रहता है। वहीं पे देखते हैं करिश्मा के करिश्माई पत्तों में क्या कहते हैं आपके टैरो कार्ड्स। बात करेंगे मेष राशि के जातकों की। मेष राशि वालों के लिए कार्ड्स आए हैं द एम्प्रेस, इसके साथ साथ टेन ऑफ वॉन्ड्स, वहीं पे नाइट ऑफ सॉर्ड्स। तो दिन काफी हद तक अच्छा रहेगा। कहीं ना कहीं भाग दौड़ में आज का दिन निकल सकता है, अपने लिए शॉपिंग कर सकते हैं। और अगर इसके अलावा बात करें आपके करियर की तो जो लोग नौकरी करते हैं उनको थोड़ी सी मेहनत करने की आवश्यकता है, मगर बिजनेस जो लोग कर रहे हैं उनके लिए दिन बहुत ही ज्यादा खास रहेगा। इसके अलावा जो दाम्पत्य जीवन व्यतीत कर रहे हैं, अगर वो सोच रहे हैं कि उनको कोई गुड न्यूज़ मिले संतान प्राप्ति के लिए, तो आज के दिन कहीं ना कहीं गुड न्यूज़ भी मिल सकती है। तो दिन ऑल ओवर बहुत अच्छा रहेगा मेष राशि के जातकों के लिए। आपको उपाय क्या करना है आज के दिन, यदि आप गुड़ का दान करें तो आपके लिए बहुत ही ज्यादा शुभ साबित होगा। बात करेंगे वृषभ राशि के जातकों की यानी टॉरियंस की। आपके लिए कार्ड्स आए हैं द सन, इसके साथ साथ टेन ऑफ कप्स, वहीं पे थ्री ऑफ कप्स। अगर आप अविवाहित हैं, विवाह के लिए आप कोई रिश्ता ढूंढ रहे हैं तो आज आपको विवाह योग्य रिश्ता मिल सकता है। वहीं पे जो लोग सरकारी नौकरी की प्राप्ति करना चाहते हैं उनके लिए आज के दिन कोई ना कोई गुड न्यूज़ आ सकती है। इसके अलावा फैमिली के साथ टाइम अच्छा बीत सकता है, गेट टुगेदर हो सकता है। कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो आज के दिन कोई ना कोई खुशखबरी भी आपको मिल सकती है। तो वृषभ राशि के जातकों के लिए बेहतर रहेगा यदि आज के दिन आप हनुमान जी की उपासना करें और साथ ही साथ सिंदूर उनको अर्पित करें, आपके लिए काफी हद तक बेहतर रहेगा। बात करेंगे मिथुन राशि के जातकों की। कार्ड्स आए हैं आपके लिए Eight of pentacles, the fool, इसके साथ साथ फोर ऑफ कप्स। किसी नई चीज़ की शुरुआत हो सकती है, मगर अगर आपको ठीक ना लगे, कोई डिसीजन अगर आप ना ले पाएँ तो उस चीज़ पे आप दबाव ना बनाएं। वहीं पे पैसों को लेकर के आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा। पैसों में कहीं ना कहीं आपको तरक्की मिल सकती है, धन लक्ष्मी का आगमन हो सकता है। इमोशनली थोड़ा सा परेशान रहेंगे, इमोशनली अनसेटिस्फैक्शन आपको हो सकती है, तो इसीलिए पेशेंस रखिए, सब कुछ आने वाले समय में ठीक हो जाएगा। मिथुन राशि के जातकों के लिए बेहतर रहेगा यदि आज के दिन आप कांसे का दान करते हैं तो आपको लाभ प्राप्त होगा। वहीं पे बात करेंगे कर्क राशि के जातकों की, कैंसेरियंस की। कार्ड्स आए हैं आपके लिए the Hierophant, nine of swords, the world. भाग्य आपका साथ जरूर देगा। कोई ऐसी चीज जो बहुत लंबे समय से आप पूरी ना कर पा रहे हो, आज के दिन पूरी होगी। मगर वहीं पे स्वास्थ्य संबंधित परेशानी हो सकती है, स्वास्थ्य का ध्यान रख करके चलिए। छोटी मोटी दिक्कत होगी बट ठीक भी हो जाएगी। अपने बड़ों का आशीर्वाद लेकर के चलिए, यही सलाह है आपके लिए। उपाय आपके लिए बेहतर रहेगा यदि आज के दिन आप किसी भी लक्ष्मी नारायण मंदिर में तुलसी का पौधा अगर दान कर दें तो बेहतर रहेगा आपके लिए। मगर हाँ, एक चीज़ का ध्यान रख के चलिएगा, आज के दिन तुलसी में जल नहीं चढ़ाया जाता, तो जल बिल्कुल मत दीजिएगा, सिर्फ दान कीजिएगा। बात करेंगे सिंह राशि के जातकों की। सिंह राशि के लिए कार्ड्स आए हैं three of pentacles, queen of cups, the chariot. तो कहीं ना कहीं कोई चीज में आज आपको विजय प्राप्त हो सकती है। कोई कोई काम आपका रुका हुआ था तो वो आज के दिन पूरा हो सकता है। इमोशनल होकर कोई डिसीजन लेंगे, इमोशनल होकर डिसीजन आज के दिन बिल्कुल नहीं लेना है। वहीं पे पैसों का लेन देन से आज के दिन सावधान रहना है, नहीं तो नुकसान हो सकता है। सिंह राशि वालों के लिए उपाय सही रहेगा, अनार का दान आज के दिन करें, आपके लिए बेहतर रहेगा। बात करेंगे कन्या राशि के जातकों की। तो कन्या राशि के लिए कार्ड्स आए हैं टेन ऑफ स्वॉर्ड्स, वहीं पे कार्ड आया है seven of cups, ace of cups. प्रेम की नई शुरुआत हो सकती है। जो लोग सिंगल्स हैं, कहीं ना कहीं आपके जीवन में कोई व्यक्ति का आगमन हो सकता है। मगर अगर वहीं पे देखा जाए फैमिली में, पारिवारिक रिश्तों में आज के दिन विश्वास करने का सही समय नहीं है। कोई रिश्ता आज के दिन खत्म भी हो सकता है। इमोशनल होकर के आप किसी विवाद में फंस सकते हैं, बेहतर रहेगा विवाद से बच के रहिएगा। तो कन्या राशि के जातकों के लिए उपाय सही रहेगा यदि आज के दिन आप गुड़ और गेहूं का दान करें, आपको लाभ प्राप्त होगा। बात करेंगे तुला राशि के जातकों की। तुला राशि के लिए कार्ड्स आए हैं, डेथ कार्ड आया है, हैंग्ड मैन आया है, वहीं पे किंग ऑफ वॉन्ड्स आया है। थोड़ा सा चुनौती भरा दिन रह सकता है, स्ट्रेस हो सकता है, भागदौड़ी हो सकती है, मगर कोई चीज़ हो सकती है जो आपको निराश करे। निराश बिल्कुल नहीं करना है, सोच समझ के डिसीजन लेना है। जो महिला, चाहे आपकी बहन हो, चाहे आपकी वाइफ हो या फिर आपकी माता हो, जिन पे भी आपको सबसे अधिक ट्रस्ट हो, उनसे पूछ करके अगर आप किसी चीज़ में निर्णय लेने के सक्षम नहीं हैं तो उनसे पूछ करके आप निर्णय ले सकते हैं, बेहतर रहेगा आपके लिए। उपाय क्या करना सही रहेगा आज के दिन, यदि आप लाल वस्त्र का दान करें तो बेहतर रहेगा।
बात करेंगे वृश्चिक राशि के जातकों यानी स्कॉर्पियंस की। तो आपके लिए कार्ड्स आए हैं पेज ऑफ कप्स, वहीं पे एट ऑफ कप्स, इसके साथ साथ एट ऑफ सॉर्ड्स। काम को लेकर के आज के दिन स्टक रहेंगे, फंसे रहेंगे। इसके अलावा अगर देखा जाए प्रेम संबंधों में आप लापरवाह हो सकते हैं। हो सकता है आज अपने पार्टनर को समझ ना पाएं, उनकी फीलिंग्स को ना समझ पाएं, तो अच्छा यही रहेगा उनको समझें और उनसे विवाद उत्पन्न ना करें, नहीं तो विवाद आज के दिन बहुत अधिक बढ़ सकता है। स्टकनेस फील हो सकती है। काम के प्रति भी आज के दिन आप फंसे रहेंगे, तो काम में भी मन जरूर लगाइएगा। उपाय करना क्या सही रहेगा आपके लिए? नमक का दान आज के दिन करें, आपको लाभ प्राप्त होगा। बात करेंगे धनु राशि के जातकों की। धनु राशि वालों के लिए कार्ड्स आए हैं पेज ऑफ पेंटिकल्स, वहीं पे कार्ड आया है सेवन ऑफ पेंटिकल्स और साथ साथ नाइन ऑफ वॉन्ड्स। किसी चीज को लेकर के परेशान बिल्कुल हो सकते हैं। समय जो रहेगा आज का दिन चुनौती भरा रहेगा, मगर वहीं पे अगर आपके करियर की बात करें, करियर में अनसेटिस्फैक्शन रहेगी, लापरवाही हो सकती है करियर को लेकर भी, पैसे को लेकर भी, तो इस चीज को बिल्कुल भी ना करें, आपके लिए बेहतर रहेगा। रिश्तों का ध्यान रखें, अपने पार्टनर को नाराज बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि आप अपनी फ्रस्ट्रेशन काम के अपने पार्टनर पे उतार सकते हैं। उपाय कैसे ही रहेगा धनु राशि के जातकों के लिए? आज के दिन आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ करें, आपके लिए लाभकारी साबित होगा। बात करेंगे मकर राशि के जातकों की। मकर राशि के लिए कार्ड्स आए हैं नाइन ऑफ पेंटिकल्स, वहीं पे किंग ऑफ कप्स और साथ साथ टेन ऑफ पेंटिकल्स। दिन बहुत अच्छा रहेगा, घूमने फिरने जा सकते हैं, फैमिली के साथ अच्छा टाइम स्पेंड कर सकते हैं, अपने पार्टनर के साथ क्वालिटी क्वालिटी टाइम स्पेंड कर सकते हैं। मगर वहीं पे आ, कहीं ना कहीं पैसों को लेकर भी आज दिन काफ़ी हद तक अच्छा जाएगा। धन लक्ष्मी का आगमन होगा, स्वास्थ्य जो है अच्छा बना रहेगा। अब मकर राशि के जातकों को करना क्या है? आज के दिन मछलियों को आटा जरूर खिलाएं, आपके लिए बेहतर रहेगा। बात करेंगे कुंभ राशि के जातकों की। कुंभ राशि के लिए कार्ड्स आए हैं, डेविल कार्ड आया है, साथ साथ टू ऑफ स्वॉर्ड्स आया है, फाइव ऑफ स्वॉर्ड्स आया है। दिन बहुत ही ज़्यादा चुनौती भरा हो सकता है। हो सकता है आपको लगे हर चीज़ गलत ही जा रही है, किसी के भी भड़काए में आज के दिन नहीं आना है, कोई इन्फ्लुएंस कर सकता है, आ, किसी तरह की नशीले पदार्थ का सेवन कर सकते हैं, इन सब चीज़ों से बच के रहिएगा। अपनी मनमर्जी के चलते आप अपनों को निराश कर सकते हैं, तो इन सब चीज़ों से बहुत ज़्यादा बच के रहने की आवश्यकता है। नेगेटिव थिंकिंग आ सकती है जिसकी वजह से अपनी मनमर्जी करेंगे किसी के इन्फ्लुएंस में आकर के, तो ये चीज़ बिल्कुल भी नहीं करनी है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। नहीं तो अपनों को अधिक से अधिक आप निराश करेंगे, जिसकी वजह से आने वाला जो समय रहेगा वो चुनौती भरा हो सकता है। तो इन चीज़ों को थोड़ा सा अवॉइड करके चलिएगा। आपको उपाय क्या करना है? आज के दिन श्वान को रोटी ज़रूर खिलाएं, यानी कुत्ते को रोटी ज़रूर खिलाएं, आपके लिए बेहतर रहेगा। बात करेंगे अंतिम राशि मीन राशि की। तो आपके लिए कार्ड्स आए हैं ten of cups, three of cups, वहीं पे पेज ऑफ पेंटिकल्स। पैसा अधिक से अधिक खर्चा हो सकता है परिवार पे। आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। वहीं पे रिश्तों के माध्यम से भी आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा। प्रेम संबंधों में मधुरता आएगी, पारिवारिक जीवन बना रहेगा और इसी के चलते आज के दिन आप अपने परिवार पे, अपने प्रेम पे धन अधिक से अधिक खर्चा करेंगे। तो धन पे थोड़ा नियंत्रण रख के चलिएगा, दिन ऑल ओवर बहुत अच्छा जाएगा, मानसिक तनाव बिल्कुल भी नहीं होगा। आपके लिए उपाय क्या करना है, आपके लिए बेहतर रहेगा यदि आज के दिन आप नमक का दान करें और साथ ही साथ गेहूं का दान करें, बेहतर रहेगा आपके लिए। तो बात करेंगे आज के टिप ऑफ द डे की। रविवार का दिन है, ऑब्वियस सी बात है कि आज सूर्य देव की उपासना की जाती है। सरकारी नौकरी प्राप्ति के लिए आज के दिन उपासना की जाती है। तो सरकारी नौकरी की प्राप्ति के लिए आपको करना क्या है, एक दो तांबे के पात्र लेने हैं। एक तांबे के पात्र में आपने थोड़ा सा गुड़ डालना है, जल डालना है, लाल पुष्प डालने हैं और एक बड़ा खुला तांबे का पात्र लेना है, वो आपको जमीन पर रखना है। इसके बाद जिसमें आपने जल डाला, गुड़ डाला, इससे आपको सूर्यदेव को अर्घ देना है सूर्य गायत्री मंत्र बोलते हुए। और ये जो जल है ये नीचे जो आपने जमीन में तांबे का पात्र रखा है इसमें गिरना चाहिए। इसके बाद इसको अपने मस्तिष्क पे लगाएं, थो-, लगाएं थोड़ा सा और इसको किसी भी शुद्ध पौधे में डाल दें। ऐसा करने से आपको सरकारी नौकरी की प्राप्ति बहुत ही शीघ्र हो जाएगी। तो उम्मीद करती हूँ विषय आपको पसंद आया होगा। देखते रहिए करिश्मा के करिश्माई पत्ते केवल astro tak पे। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय श्री राधे।